आंखें बंद कीजिए और इमेजिन कीजिए कि सेमीफाइनल की चाह रखने वाली टीमों की पोजीशन अभी क्या है। भाई इंग्लैंड, श्रीलंका नीचे बैठे हुए हैं क्योंकि उनके नेट रन रेट पे भी काफ़ी प्रभाव पड़ा है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो वो टीमें जिन्होंने थोड़ा स्ट्रगल करके लाइक netherlands अपने मैच गवा दिए हैं, वो एक लकड़ी की बेंच पे बैठे हुए हैं। फिर इंडिया है, बांग्लादेश है जिन्होंने अपने मैचेस जीते हैं, पाकिस्तान है, ये बैठे हुए हैं एक फाइबर की चेयर पे। आप इसमें साउथ अफ्रीका को भी बैठा दीजिए। और उसके बाद एक काउच लगा हुआ है जिसमें कंफर्टेबली बैठी हुई है टीम न्यूजीलैंड। दो मैच, चार पॉइंट और साथ में करीब दो का नेट रन रेट। अगर दो तीन मैच और ऐसे ही खेल गए दिल बी थ्रू। लेकिन कल के मैच की कहानी करें तो न्यूजीलैंड ने एक बार फिर से 322 का स्कोर पोस्ट करके यह साबित किया है कि दे केम प्रिपेयर्ड। वो अपनी बैटिंग पर रिलाई कर रहे हैं और बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट भी कर रहे हैं। उनका ये एग्जीक्यूशन किसी को भी दिक्कत में डाल सकता है। तो न्यूजीलैंड के इस मुकाबले में जो हाईलाइटेड रहे वो रहे यंग, जिनकी हाफ सेंचुरी निकली। वंस अगेन रचिंद्र रविंद्र कमाल की पारी और टैम लैथम के बल्ले से भी हाफ सेंचुरी निकली। यानी कि धीरे धीरे करके न्यूजीलैंड का हर बल्लेबाज क्लिक कर रहा है और केन विलियमसन का आना अभी बाकी है। तो टीम के आसार बहुत अच्छे हैं। बाकी जहां तक netherlands का सवाल है, उन्होंने फाइट की लेकिन फिर भी 99 रनों से वो मैच हारे। फाइटिंग साइड है और उनकी ये फाइटिंग स्पिरिट कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी टीम को मुश्किल में डाल सकती है। उसके बाद आज के सिनेरियो पे आते हैं। अगर पहला मैच नहीं ना हुआ होता तो हम बहुत कंफर्टेबली कह देते कि यार इंग्लैंड जीतेगा, लेकिन पहला मैच हुआ, नेट रन रेट डाउन हुआ and I am sure mental strength पे भी इंग्लैंड के असर पड़ा होगा। तो इंग्लैंड बांग्लादेश का जो मैच है, बांग्लादेश विनिंग साइड है, उनके पास एक बहुत चतुर चालाक कैप्टन है जिसका नाम है shakibulhassan। उसके अलावा दो और प्लेयर हैं जिन पे आप नज़र रख सकते हैं, मेहंदी हसन मिराज और शांतो। शांतो कभी शांतो नहीं रहते हैं, <laughs> वो मारते हैं। अलावा उसके आज का जो दूसरा मैच है उसे आप कांटे की टक्कर वाला मैच कह सकते हैं, क्योंकि श्रीलंका ने हार ज़रूर झेली है लेकिन हार मानी नहीं है। साउथ अफ्रीका के ये जो विश्व कप के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर था 429 का टारगेट, उसे चेज करते हुए उन्होंने हार नहीं मानी। और चरित असलंका के रन आए, दशुन सानाका के रन आए, उसके अलावा kusal mendis, what a player, उनको देखने में बड़ा मजा आएगा। सामने पाकिस्तान की फॉर्मिडेबल साइड है, रिजवान और सऊद शकील का रन निकलना उनके लिए अच्छी साइन है। फ़खर जमान और बाबर आजम दो बल्लेबाज आज हो सकते हैं जो जलवा दिखाएंगे। अलावा उसके पाकिस्तानी बॉलिंग हमेशा डिलाइट होती है, तो वो डोमिनेट करने की कोशिश करेगी। बॉलिंग की अगर बात करें तो तीक्ष्णा तो है ही, लेकिन काफ़ी दारोमदार रहेगा वेल्लालागे लागे रे सांवरे, दुनिथ वेल्लालागे। इस बंदे ने पहले मैच में भले ही कुछ ना किया हो, लेकिन आज के मैच में कुछ कुछ करेगा जो पाकिस्तानी शायद समझ ना पाए। आपको क्या लगता है आज के ये जो दोनों मैचेस हैं, एक तरफ England vs Bangladesh, जिसमें मुझे लगता है कि इंग्लैंड आज कुछ कमाल करेगा, जीतेगा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान और श्रीलंका, जिसके बारे में कहना बड़ा मुश्किल है कि कौन जीतेगा। आप क्या कहेंगे, बताइएगा।